हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का मेरे YouTube channel learn with technology में। दोस्तों, आज हम इस वीडियो में बात करेंगे HTML के बेसिक्स के बारे में, ठीक है? तो चलिए स्टार्ट करते हैं इस वीडियो को। लेकिन उससे पहले अगर आप मेरे चैनल पर नए हो तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दें और बेल आइकन प्रेस कर दें ताकि इस चैनल की हर एक नई अपडेट आप तक पहुँचती रहे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। तो HTML जो है उसकी फुल फॉर्म है हाइपर टेक्स्ट मार्कअप लैंग्वेज, ठीक है? And it is developed from a more complex markup language known as SGML, means standard generalized markup language. तो HTML बेसिकली क्या है, या ये जो मार्कअप लैंग्वेज है, ठीक है, ये किसी भी वेब पेज को क्रिएट करने के लिए यूज़ होती है, ठीक है। जब भी हम कोई वेबसाइट डेवलप करते हैं तो उसके लिए हमें जो है बेसिक वेब पेज जो बनाने पड़ते हैं उसके लिए हम HTML का यूज़ करते हैं, ठीक है। तो इसमें हम बोल सकते हैं कि HTML एक लेआउट तैयार करने के लिए यूज़ होती है, जस्ट लाइक अ कार बॉडी, जो कार की बॉडी होती है जैसे ना मेटल्स की बनी हुई, तो HTML भी वैसी ही है कि एक हम स्ट्रक्चर तैयार करते हैं अपनी वेबसाइट के लिए कि वो कैसी होनी चाहिए, ठीक है। तो उसके बाद हम बात करते हैं वेब पेज। तो वेब पेजेस क्या होते हैं कि जब आप कोई भी कोई भी आप वेब ब्राउज़र या वेब विंडो ओपन करते हो, जो उसका जो आपके उसमें जो आपके कंटेंट्स शो होते हैं, ठीक है, वो हमारा एक वेब पेज होता है, ठीक है, जिसमें हमारे आपके टेक्सचुअल इंफॉर्मेशन हो सकती है, ठीक है, कलर हो सकता है, इमेजेस हो सकते हैं, एनिमेशंस होती हैं एंड सो ऑन, इस तरह का, ठीक है। और इसमें अगर हम मान लो कि हमने मल्टीपल पेजेस जो है देखने हैं, तो हम उनको जब एक ही पेज में डालेंगे तो जो है आपका लॉन्ग पेज हो जाएगा, लंबा हो जाएगा। तो इससे क्या होगा, जो आपके रीडर्स होते हैं, जो विजिटर होते हैं, ठीक है, जो आपकी वेबसाइट पे जाएँगे, तो वो इतना लंबा पेज देखने में इंटरेस्टेड नहीं होते। इसलिए हम क्या कर देते हैं, जो मल्टीपल पेजेस होते हैं उनको लिंक्ड कर देते हैं ईच अदर के साथ, ठीक है। जैसे यहाँ लिखा हुआ है, multiple pages can be linked to each other just in case of the content to be displayed exceeds one page length or has multiple ideas which need to be built using different pages, ठीक है। जब हमारा पेज जो है एक पेज लेंथ से ज़्यादा हो जाता है, एक्सीड कर जाता है, तब हम उन पेजेस को जो है लिंक कर देते हैं, ठीक है, एक दूसरे के साथ बाय यूजिंग हाइपरलिंक या लिंक के थ्रू, ठीक है। उसके बाद नेक्स्ट है हमारा डब्ल्यू डब्ल्यू डब्ल्यू, जिसकी फुल फॉर्म है वर्ल्ड वाइड वेब, ठीक है। ये क्या है कि it is a system of hypertext document accessed through the internet. ये एक हाइपरटेक्स्ट डॉक्यूमेंट होता है जो जो पूरे इंटरनेट के थ्रू हमें एक्सेस करता है, ठीक है।
It is an information system where documents and other resources are identified using URL, Uniform Resource Locators, ठीक है। जो हमारा डब्ल्यू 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 है वो एक तरह का इंफॉर्मेटिव सिस्टम है, ठीक है, जो हमें क्या करता है, डॉक्यूमेंट्स को फाइंड करता है, ठीक है। हमारे कुछ भी हम सर्च करेंगे तो वो हमें सर्च करके वो जो हमारा सर्वर पे स्टोर होगा वहाँ से हमें डाटा एक्सेस करके हमारे पास पहुँचाता है, ठीक है। तो और ये जितना भी हमारा रिसोर्सिंग रिसोर्सेज होंगे वो आइडेंटिफाई करता है यूआरएल के थ्रू, ठीक है, और हमें लोकेट करके हमारे पेजेस पे शो करता है, ठीक है। और इसमें जो है it uses H T T P rules, means कि जो हमारे आ, क्या बोलते ये डब्ल्यू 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 है, इसमें एक रूल, ये एक रूल पे काम करता है जो कि एक एच टी टी पी है, hyper text transfer protocol. Protocols means कि एक सेट ऑफ रूल्स होता है जो कि कोई भी काम करना है, जैसे हम कोई भी कुछ भी एक्सेस कर रहे हैं तो उसके लिए एक प्रोटोकॉल बना है, एक रूल बना है जिसके थ्रू जो है वो एक्सेस होता है, ठीक है। तो जो ये है डब्ल्यू डब्ल्यू डब्ल्यू, ये H T T P rule के थ्रू जो है वर्क करता है, ठीक है। अब आता है आपका tags in H T M L. तो टैग्स क्या होते हैं? बेसिकली कमांड्स होती हैं, ठीक है। कोड होता है जो कि H T M L document file में हम लिखते हैं, ठीक है। और ये टैग्स जो है आपके इंग्लिश वर्ड्स में होते हैं, ठीक है, जो हमें स्पेशल मीनिंग बताते हैं ब्राउज़र में, ठीक है। और ब्राउज़र को ये भी बताते हैं कि उसने क्या काम करना है जब कोई भी टैग जो है इनकाउंटर होगा, ठीक है। मान लो कि हमने जो है एच आर टैग लगाया, ठीक है, एच आर टैग लगाया, तो ये ब्राउज़र को क्या बताएगा कि हमने एक जो है हॉरिजॉन्टल लाइन क्या करनी है, इंसर्ट करनी है, ठीक है। अगर हमने मान लो कि बी टैग लगाया तो वो क्या बताएगा कि हमें टेक्स्ट को जो है बोल्ड करना है। तो इस तरह के हमारे एच टी एम एल टैग्स होते हैं जो आगे हम जब मैं दूसरी वीडियोस बनाऊंगा तो उसमें हम डिटेल्स में डिस्कस करेंगे। तो जो है एच टी एम एल का जो डॉक्यूमेंट होता है उसका एक बेसिक स्ट्रक्चर देख लेते हैं कि क्या क्या होता है। तो इसमें ये इसका बेसिक स्ट्रक्चर रहता है H T M L document का, जो यहाँ पे शो किया हुआ है मैंने, ठीक है। इसमें होता है एक डॉक टाइप, ठीक है, ये साइन ऑफ एक्सक्लेमेशन लगाया है और डॉक टाइप लिखा है। इसमें क्या होता है कि ये डिफाइंस करता है कि हमारे डॉक्यूमेंट किस टाइप का होगा, मतलब हमारा कौन सा ब्राउज़र फॉलो कर रहा है। जैसे H T M L five आ गया, ठीक है, वर्जन कौन सा है, तो ये डॉक टाइप में आता है, ठीक है। उसके बाद हमारा ये H T M L tag है। H T M L tag में क्या होता है कि इसमें रूट एलिमेंट होता है ये, ठीक है। H T M L page का जो है ये रूट होता है, मतलब स्टार्टिंग होता है ये सबसे टॉप मोस्ट, ठीक है। फिर आता है आपका हेड टैग। ये कंटेन करता है हमारे meta information about H T M L sorry page. अब इसमें मेटा इंफॉर्मेशन क्या होती है? मेटा इंफॉर्मेशन होती है कि इंफॉर्मेशन अब सॉरी डाटा अबाउट डाटा, मतलब हम कोई इंफॉर्मेशन ले रहे हैं तो उसके उस इंफॉर्मेशन की जो भी इंफॉर्मेशन है वो हमें इसके थ्रू प्रोवाइड होती है, ठीक है। अब टाइटल आता है, तो टाइटल इसमें तो टाइटल आप कुछ भी दे सकते हैं जो कि आपके वेब ब्राउज़र जो की जो आपके वेब ब्राउज़र में जो आपकी ऊपर की वो बार होती है ना, उसमें जो भी आपका नाम शो होना वो टाइटल में आप लिख सकते हैं, ठीक है। फिर आपका बॉडी आता है, बॉडी बॉडी में सब कुछ आता है, जैसे कंटेनर होता है एक टाइप का जिसमें ऑल विजिबल कंटेंट्स, जिसमें जितने भी विजिबल कंटेंट्स हैं वो शो होंगे, जैसे आपकी हेडिंग्स आ गई, पैराग्राफ्स आ गई, इमेजेस आ गई, हाइपरलिंक्स आ गए, टेबल्स आ गए, लिस्ट आ गई, जितने भी हमारे कंटेंट्स शो होते हैं हमारे वेब पेज में वो सारे बॉडी के अंदर आते हैं, ठीक है। फिर हमने यहाँ एक एच वन टैग लिया है, ठीक है। एच वन टैग क्या करता है ये कि हमारा जो हेडिंग होती है सबसे लार्ज हेडिंग शो करेगा। मान लो आपने लिखा, ठीक है, ऑन the insert tab, तो ये जो है एक इसकी हेडिंग जो है ये इसको बड़ा दिखाएगा बिल्कुल लार्ज साइज में, ठीक है। फिर एक पैराग्राफ लिया हमने, पी टैग लिया है। पी टैग क्या करेगा, पी टैग जो है एलिमेंट डिफाइन करेगा, ठीक है। एलिमेंट जितने भी होंगे हमारे ए पी में, ठीक है, पी एलिमेंट में जितने भी हम कुछ भी पैरा हम लिखेंगे तो वो एक पैरा में लिख देगा, ठीक है। और उसके बाद हमने बॉडी को क्लोज कर दिया और उसके बाद जो है H T M L close कर दिया। तो दोस्तों इसमें एक और बात थी जो हमने ये डॉक्यूमेंट स्ट्रक्चर डिफाइन अभी डिस्कस किया, इसमें एक तो पेयर्ड होता है और, और एक अनपेयर्ड होता है, ठीक है। टैग पेयर्ड होता है आपका जिसमें ओपनिंग क्लोज ओपनिंग हो और साथ में क्लोजिंग टैग भी हो, ठीक है। मतलब अगर हमने टैग ओपन किया तो उसको हमें स्लैश लगा के क्लोज भी करना पड़ता है। और एक होता है आपका अनपेयर्ड जिसमें हम टैग तो ओपनिंग टैग तो लगाते हैं लेकिन उसमें क्लोजिंग की जरूरत नहीं होती। जैसे कि हमने मान लो कि break B R tag use किया या हमने जो है आपका एच आर टैग यूज़ किया, ठीक है, तो वो ओपनिंग ही होते हैं। इमेज टैग भी आपका ओपनिंग होता है, ठीक है। और इनको हम जो ओपनिंग टैग होते हैं, सॉरी ये क्या बोलते हैं, अनपेयर्ड टैग होते हैं, उसको हम क्या बोलते हैं, एम्प्टी टैग, उनको हम एम्प्टी टैग भी बोलते हैं। दोस्तों आज की वीडियो में हमने ये बेसिक्स देख लिया था एचटीएमएल का, तो आज के लिए इतना ही काफ़ी है। मिलेंगे हम दूसरी वीडियो में एक नए चैप्टर के साथ, जिसमें हम इन टैग्स को डिटेल में डिस्कस करेंगे और एक वेब पेज कैसे बनता है उस पर पूरी वीडियो बनाऊंगा और आगे भी हम इसको कंटिन्यू रखेंगे। तो अपना प्यार और अपना सहयोग मेरे साथ रखें और इस वीडियो को शेयर भी कर दें अपने फ्रेंड्स के साथ और चैनल को सब्सक्राइब भी कर दें। तब तक के लिए धन्यवाद।